Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your teacher Shilpi Tiwari और आज हम करेंगे General Knowledge का न्यू टॉपिक जिसका नाम है Indian Cuisine. Indian cuisine का क्या मतलब है? माने कि हमारे देश में किस किस प्रकार का खाना मिलता है, क्योंकि जैसे कि चिल्ड्रन हमने पिछले Chapter में देखा था कि हमारा जो कंट्री है India, that is culturally very very rich. बहुत प्रकार के हमारे देश में लोग रहते हैं जो कल्चरल से, रीजन वाइज, रिलीजन वाइज एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। और जब अलग-अलग तरह के लोग रहते हैं तो उनके ड्रेसेस हो गए, उनके खाने पीने का तरीका सब हो जाता है अलग-अलग। तो चिल्ड्रन, बिकॉज हमारी कंट्री इतनी बड़ी है और इतने सारे लोग रहते हैं डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स के, स्टेट्स के, तो इसलिए उनके खाने पीने के तरीके को भी हम अलग मानते हैं। और वो सारे खाने पीने के जो तरीके होते हैं जो हमारे देश में पाए जाते हैं, वो सारे फूड आइटम्स, वो सारे फूड डिशेस, जो टेस्टी टेस्टी डिशेस हमारे देश में मिलते हैं, वो बन जाता है Indian cuisine. जब आप बाहर जाते हो, माने कि जब आप दूसरे देश जाते हो इंडिया छोड़ के, तो वहाँ पे वहाँ के देश का खाना आपको मिलता होगा, इजंट इट? जैसे हमारे देश में कोई अगर बाहर से आता है तो उसे इंडिया का खाना मिलता है। जैसे इंडिया खाना क्या होता है, बेसिकली रोटी, दाल, चावल, सब्जी। लेकिन जब हम बाहर जाते हैं तो वहाँ तो इस प्रकार का खाना नहीं बनता जनरली, वहाँ के लोग कुछ और खाना पसंद करते हैं, तो वो उस देश का क्यूजीन हो जाता है, मतलब कि उस देश का क्या खाने पीने का तरीका, खाने पीने का स्टाइल। और हमारे देश में जब लोग आते हैं और हमारे देश का जब वो खाना खाते हैं तो वो कहते हैं yes, Indian cuisine was very very good, let's go to some Indian cuisine, माने कि चलो इंडिया का खाना खा के देखते हैं। और इसलिए चिल्ड्रन बहुत ज़रूरी है कि हमें पता होना चाहिए कि हमारे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में कौन-कौन से खाने बनते हैं, इजंट इट? अगर हम ही कोई दूसरे स्टेट चले जाएं और हमें पता ही नहीं होगा कि उस देश, उस स्टेट की क्या स्पेशलिटी है, तो हम कैसे ऑर्डर करेंगे खाना, isn't it? So children, her state का क्या है, अलग-अलग तरीका है खाना बनाने का, अलग-अलग उनके फूड आइटम्स होते हैं और ये सब जब कंबाइन होते हैं तो ये टोटली कहलाता है Indian cuisine. तो आज हम इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के हम खानों को जानेंगे और कभी अगर मौका मिला हमें उन स्टेट्स में जाने का तो हम ज़रूर जाके टेस्ट करेंगे, आप भी करना। Okay, so today we are going to learn about Indian cuisine जो अपने आप में बहुत फेमस है चिल्ड्रन। बाहर बाहर से लोग आते हैं हमारे देश में खाना खाने क्योंकि वो इतना टेस्टी जो होता है। Okay, so let's start and read this chapter out, Indian cuisine. Indian dishes are popular all over the world for its taste and variety. Yes children, जो इंडिया का खाना है, जो इंडिया के डिशेस हैं, वो ऑल ओवर द वर्ल्ड क्या हैं, बहुत फेमस हैं when it comes to taste and variety. फीका नहीं होता, ब्लैंड नहीं होता, उबला नहीं होता, बहुत टेस्टी होता है, सारे मसाले बिल्कुल बैलेंस्ड वे में डलते हैं और इसलिए इंडिया का खाना इतना टेस्टी होता है।
Okay, और यही हमारे देश को बहुत मशहूर फेमस बनाता है पूरे वर्ल्ड में। बाहर बाहर से लोग आते हैं इंडियन का, इंडिया का खाना खाने। इनफैक्ट दूसरे देशों में भी हमारे रेस्टोरेंट्स हैं जो इंडिया के रेस्टोरेंट्स हैं, और वहाँ लोग जाते हैं खाना खाने क्योंकि उनको टेस्टी डिशेस जो खाना होता है। And that makes our India very very famous when it comes to Indian dishes. Okay, then there are people who travel a long distance to have the taste of it. कुछ लोग हैं चिल्ड्रन जो कुछ फूडी लोग होते हैं ना, जिनको खाने पीने का बहुत शौक होता है, वो क्या करते हैं, वो ट्रैवल करते हैं लॉन्ग लॉन्ग डिस्टेंस से, क्या करने के लिए, इंडिया में आके वहाँ के खाने को टेस्ट करने के लिए। There are so many things that you never forget about India. One of them is tasty dishes. Yes, children, जब लोग आते हैं, जब टूरिस्ट आते हैं बाहर से, माने फॉरेन कंट्री से जब आते हैं इंडिया में, तो इंडिया में बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए। ट्रैवलर्स होते हैं, जगह-जगह जाते हैं, मॉन्यूमेंट्स देखते हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेस देखते हैं, लेकिन एक चीज़ जो वो कभी नहीं भूलते हैं वो होता है टेस्टी डिशेस। इंडिया के जो टेस्टी टेस्टी डिशेस हैं, जब वो एक बार चख लेते हैं तो वो हमेशा के लिए उन्हें याद हो जाता है और वो हमेशा याद करते हैं कि इंडिया गए थे और वहाँ पे ये खाया था, वो खाया था। So yes children, they never forget about India, that one of them is tasty dishes. They never forget about tasty dishes. Yes, और ये बहुतों ने कहा है, बहुतों ने अपने अपनी बुक्स में जब भी कभी इंडिया के बारे में लिखा है children, so they have mentioned it कि इंडिया में हम टेस्टी टेस्टी डिशेस को खाना कभी नहीं भूल सकते। अब हम जब भी नेक्स्ट टाइम इंडिया जाएंगे तो हम वो चीज़ ज़रूर खाएंगे। Yes, and that makes our India very very famous Indian cuisine. Okay, then nothing reveals the variety in Indian culture better than the variety of its sensational food. Yes, children, nothing reveals the variety in Indian culture. India के कल्चर में जितनी वैरायटी है, कैसे पता चलता है हमें? तो कैसे पता चलता है हमें? जब हम वैरायटी ऑफ फूड खाते हैं। अब आप राजस्थान चले जाओ, वहाँ पे आपको एक अलग टेस्ट का खाना मिलेगा। केरला चले जाओ, आपको अलग टेस्ट का खाना मिलेगा। वेस्ट बंगाल चले जाओ, वहाँ पे आपको अलग टेस्ट का खाना मिलेगा। जम्मू और कश्मीर चले जाओ, वहाँ आपको अलग टेस्ट का खाना मिलेगा। और तब लोगों को समझ में आता है कि इंडिया कल्चरल वाइज कितना ज़्यादा डाइवर्स है, कितने तरह के लोग रहते हैं, कितने प्रकार के कल्चर लोग रहते हैं, and still they all live in unity. है ना, कितनी ताज्जुब की बात है कि इतने सारे कल्चरल रिच लोगों के रहने के बावजूद उनका खाना अलग है, पहनावा अलग है, बोलने का तरीका अलग है, लैंग्वेज अलग है, but still they all are staying together in one country.
और ये सोच चिल्ड्रन लोगों को बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगती है, वो सरप्राइज हो जाते हैं। और हमें एक चीज़ याद रखना है कि अगर उन्हें समझना है कि कैसे कल्चरली बहुत ज़्यादा वैरायटी हमारे देश में, तो खाना सबसे बड़ा एग्जाम्पल है उनके लिए, क्योंकि जब वो अलग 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 स्टेट्स में जाते हैं, रीजन में जाते हैं, जब वहाँ पे अलग अलग चीज़ें टेस्ट करते हैं तो उनको फिर समझ में आता है, ओ India is culturally rich. Okay, so that is why it is written nothing reveals, कुछ भी नहीं बता सकता जितना अच्छा हमें खाना बता सकता है देश का कि भाई हमारे देश में काफ़ी तरह के लोग रहते हैं, कल्चरल डिफरेंट लोग रहते हैं, बट स्टिल रहते हैं साथ में। Okay, then Indian Indians eat by region and religion. ये तो बिल्कुल सच बात है, जो हम इंडियंस हैं, जो हम भारतीय हैं, वो हम रीजन के हिसाब से अलग खाते हैं, रिलीजन के हिसाब से अलग खाते हैं, इजंट इट? अब जैसे जो चिल्ड्रन वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं उनका खाने का तरीका टोटली डिफरेंट होता है नॉर्थ इंडियन से, इजंट इट? ईस्टर्न साइड्स के जो है सेवन सिस्टर्स से जहाँ बिलोंग करते हैं, लाइक असम हो गया, मेघालय हो गया, उनका फूड जो होता है वो बिल्कुल अलग होता है, है ना। राजस्थान, गुजरात, वहाँ का खाना बिल्कुल अलग होता है, साउथ का अलग होता है। तो यस, ये बिल्कुल सच बात है, जो इंडियंस होते हैं वो रीजन और रिलीजन के हिसाब से खाते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं कितने प्रकार के फूड आइटम्स अवेलेबल हैं। मुंह में पानी आ गया क्या? ओके, आ गया तो इस वीडियो के बाद जाके आप खा लेना, अलाउड है। Okay, so Indians eat by region and religion. Then Northern Indians eat more flat breads while those from southern India prefer rice. तो अब एक एग्जाम्पल ही आप समझ लो, जो नॉर्थ इंडिया के जो लोग होते हैं, लाइक आपका जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब हो गया, दिल्ली हो गया, तो चिल्ड्रन वहाँ के जो लोग होते हैं नॉर्थ इंडिया के, they prefer flat breads. Flat breads मतलब उन्हें रोटी, चपाती, पराठे ऐसी चीज़ें खाने का मन करता है। लेकिन जो चिल्ड्रन south india के लोग होते हैं, दे प्रेफर ईटिंग rice. उनके खाने में ना rice, चावल का बहुत इस्तेमाल होता है। तो देखो आ गया समझ में कितना ही हमारा जो कंट्री है अलग-अलग डिशेस के लिए फेमस है कि एक रीजन जो हो गया नॉर्दर्न रीजन, वहाँ पे लोग रोटी खाना ज़्यादा पसंद करते हैं और साउथ में लोग चावल खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। And this is why I am saying कि indian cuisine अपने आप में ही बहुत फेमस है, क्योंकि इतने सारे टेस्टी डिशेस मिलते हैं जगह-जगह पे कि लोग भूले नहीं भूलते हैं। ओके, और आगे देखते हैं, आगे क्या लिखा है। In Kerala and Bengal fish dishes, dishes are popular. अब नॉर्थ और साउथ तो छोड़ दो, लेकिन यहाँ पे ही देख लो कि आप केरला आपका साउथ में है और बंगाल आपका कहाँ पर है, ईस्ट में है। लेकिन वहाँ पे लोग क्या खाना पसंद करते हैं, फिश। वहाँ पे आप जाओगे तो आपको फिश, फिशेस की वैरायटी ऑफ डिशेस मिलेगी, ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, मतलब इतने सारे मेन्यू में आपके नाम रहेंगे कि you will get only confused. Okay, so this is how it happens that in region to region, religion to religion, dishes are different. All right.
Then chicken and mutton are eaten more often in mountain than plains region. तो ये बहुत ही सही बात लिखी है कि जो ये नॉन वेजिटेरियन फूड होता है, लाइक आपका चिकन का आइटम हो गया, मटन का आइटम हो गया, शीप हो गया, ये ज़्यादातर कहाँ खाए जाते हैं? Eaten more often in mountains. मतलब जो पहाड़ी इलाका होता है, पहाड़ों का जो एरिया होता है, वहाँ पे ये ज़्यादा तरह के नॉन वेज खाना खाए जाते हैं इंस्टेड ऑफ प्लेन्स रीजन। अब पूछो क्यों ऐसा क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि जो प्लेन्स रीजन होते हैं, जो समतल बिल्कुल फ्लैट लैंड होती है, वहाँ पे सब्जियाँ उगाना बहुत आसान होता है, वहाँ पे ईजिली आप वेजिटेबल्स को ग्रो कर सकते हो, क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हो, तो आपके पास में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। लेकिन जो माउंटेन और हिली एरियाज होते हैं, वहाँ पे वेजिटेबल्स को ग्रो करना, क्रॉप्स को ग्रो करना is not an easy thing. तो वहाँ पे जो यूजुअली लोग होते हैं वो लोग फिर क्या पकाते हैं, वो लोग चिकन और मटन ज़्यादातर खाते हैं। ऑल्सो क्योंकि माउंटेन्स और हिली रीजन क्या होता है, विंटर्स रहती है वहाँ पे, मोस्टली सर्दी रहती है, तो अपने आप को बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए children they eat non vegetarian food, क्योंकि जो नॉन वेजिटेरियन फूड होता है उससे आपका बॉडी का टेम्परेचर क्या रहता है, बैलेंस रहता है, गर्माहट बनी रहती है। तो आप देख सकते हैं रिलीजन टू रिलीजन तो अलग अलग खाना होता ही है, रीजन टू रीजन भी अलग होता है। माउंटेन रीजन में अलग खाना बनता है, प्लेन रीजन में अलग खाना बनता है। And that is why you are understanding now कि how Indian cuisine is so so big and famous across the globe. Okay, then doi machh West Bengal. अब हम कुछ स्टेट्स के फेमस डिशेस के बारे में जानेंगे, ठीक है, ध्यान से देख लेना क्योंकि इसके बाद आपको फिर कुछ कुछ खाने का मन करने लगेगा। ओके, तो पहला है चिल्ड्रन doi machh which is famous in West Bengal. ये कुछ रिलेटेड है फिश से, ठीक है, एग्जैक्टली तो मैं आपको बता नहीं सकती कि भाई ये डिश क्या है, बट doi machh जो है it is very very famous in West Bengal. और वहाँ के जो बंगालीज होते हैं, लाइक जो people who belong to West Bengal, they love eating this dish और वो काफ़ी often they cook this food. Okay, तो अब आप देख सकते हैं कि अब स्टेट वाइज अगर हम फूड आइटम्स यहाँ पे प्रेजेंट करना स्टार्ट करें तो आपको समझ में आएगा कि भाई वेस्ट बंगाल में क्या फेमस है, doi machh फेमस है। Then in your Rajasthan dal bati churma. अब दाल बाटी तो आप सबने भी खाई होगी, है ना, विथ चूरमा, मीठा मीठा। Yes, so in Rajasthan children, अब बंगाल में देखो क्या फेमस था, है ना, doi machh फेमस था। अब राजस्थान वेस्ट में क्या फेमस है, dal bati churma फेमस है। तो अब इतना देखो अलग स्टेट्स है तो वहाँ का खाना टोटली डिफरेंट हो गया। अब वहाँ पे अगर आप जाएंगे राजस्थान में तो जहाँ कहीं आप जाएंगे दाल बाटी उनका टॉप मेन्यू कार्ड में रहता है लिखा, या फिर आप किसी के घर जाएंगे एज ए गेस्ट, वो आपको दाल बाटी खिलाए बिना नहीं रह सकते क्योंकि वो वहाँ की फेमस डिश है, वो उनका स्टेपल फूड टाइप आप कह सकते हो। तो वो मोस्टली वहाँ पे लोग बनाते हैं और काफ़ी टेस्टी बनाते हैं dal bati churma. Okay, Then next क्या आया? dosa इन तमिलनाडु। यस, अब अब साउथ में चले जाओ तो वहाँ पे सारा जो खाना रहता है, डिशेस जो रहती हैं that are mostly made by rice, है ना। तो अभी dosa वोसा कैसे बनता है? rice से ही बनता है। तो वहाँ पे dosa हो गया, इडलीज हो गए, ये सारे फेमस रहते हैं। तो when you go to Tamil Nadu then you can go and taste tasty tasty dosas. और dosa कोई एक प्रकार का नहीं मिलता वहाँ पे, अलग अलग वेराइटीज़ का मिलता है। मैसूर dosa मिल जाएगा आपको, अलग अलग तरह का मिल जाएगा आपको। आप मांगोगे एक, मिलेंगे हजार, तो आपके पास में हो जाती हैं चॉइसेस बहुत सारी। ओके, देन सिक्किम में आप जाते हैं तो आपको वहां मिलता है फाकशापा। अब देखो ईस्ट साइड में बिल्कुल ही अलग तरह का खाना है जो कभी सुना नहीं होगा, लेकिन वहां के लोगों का ये बहुत ही फेमस फूड आइटम है फाकशापा। ओके, तो आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको समझ में आए कि indian cuisine कितनी ज़्यादा इलेबोरेटेड है। बिल्कुल कम मत समझना indian cuisine को। indian cuisine में अगर खाने गए तो आपको ऐसी ढेरों वेराइटी मिलेगी कि आपको सोचना मुश्किल हो जाएगा कि what to order and what to eat. Yes, and that is why ऐसी थोड़ा ना indian cuisine इतनी फेमस है अक्रॉस द ग्लोब। तभी तो लोग जाते हैं और फिर सोचते हैं बैठ के क्या खाया जाए, इतनी प्रकार की चीजें हैं और वो भी tasty tasty. So in Sikkim phagshapa. Then Jammu Kashmir में rogan josh, ये बहुत ही फेमस डिश है चिल्ड्रन, rogan josh, जो कि हमें मिलता है जम्मू कश्मीर में। ओके, एक प्रकार का नॉन वेजिटेरियन फूड आइटम है चिल्ड्रन ये rogan josh. तो वहाँ पे बिकॉज वहाँ पे स्नो गिरती है, सर्दी होती है, बर्फ़ पड़ती है, लोगों को गर्माहट चाहिए होती है, तो चिल्ड्रन वो इस तरह का फूड आइटम खाते हैं ताकि बॉडी में हीट रह सके, ठीक है, and then they should feel cold less. So rogan josh in Jammu and Kashmir. So this was the chapter children Indian cuisine, जहां पर आपने जाना इंडिया के फूड आइटम्स के बारे में कि कैसे region to region, religion to religion, states to states food items कितने डिफरेंट हो जाते हैं, isn't it? And I am sure कि आपने इनमें से बहुत सारे फूड आइटम्स होंगे जो अभी तक टेस्ट नहीं किया है, बट अब आपके पास में मौका है और अब आपको आइडिया भी है कि आपको क्या-क्या चीज़ें खानी है। आपकी लिस्ट में आप ये सब लिख लेना कि ये टेस्ट करना है, वो टेस्ट करना है, इजंट इट? और आपने ये भी जान लिया कि किस प्रकार की डिशेस कहाँ पे मिलती हैं और किस तरह से बनाई जाती हैं और क्या-क्या चीज़ें होती हैं उनमें, इजंट इट? क्योंकि General Knowledge में ये ज़रूर पूछा जा सकता है कि बताओ वेस्ट बंगाल में किस प्रकार का खाना खाया जाता है, नॉर्थ एरियाज में किस प्रकार की चीज़ें खाई जाती हैं, प्लेन्स में what type of things are eaten, isn't it? Now you know everything. और हम इसकी जब एक्सरसाइज करेंगे तो आपका ये चैप्टर दोबारा से रिवाइज कर लेंगे। ओके, अब एक, एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet Dot com. उसके बाद ये साइट खुलती है जिस पे लिखा रहता है India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहती हैं क्लासेस। अब आप मान लीजिए आप class 3 में हैं, आपने class 3 क्लिक किया तो आपके सारे सब्जेक्ट टीचर्स विद देयर सब्जेक्ट्स आपको दिखने लगते हैं। अब फॉर एग्जांपल आपको आ, कोई किसी पर्टिकुलर टीचर का सब्जेक्ट देखना है तो आप मान लीजिए आपको gk ही पढ़ना है, आपने gk क्लिक किया तो आपके gk के चैप्टर वाइज वीडियोस देखते हैं। वो एक पर्टिकुलर कोई एक वीडियो प्ले करना है तो play the button children and the video will start. So ये था आपका topic Indian cuisine. Next class में जैसे कि I have already told you कि हम इसी चैप्टर की करने वाले हैं एक्सरसाइज, इसलिए बने रहना मैग्नेट ब्रेन के साथ और फॉलो और सब्सक्राइब करना, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.